Hello friends, welcome to L S food life. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अंडा करी और इसे हम थोड़ा स्पाइसी बनाएंगे, थोड़ा चटपटा बनाएंगे, तो मसाला थोड़ा इसमें ज़्यादा यूज़ करेंगे हम। तो चलिए आज का अंडा करी रेसिपी को शुरू करते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो अंडा करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः उबले हुए अंडा ले लिया है। आप देख सकते हैं ये उबाल के मैंने ठंडा कर लिया है और अंडा का जो छिलका है वो मैंने निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे फोर्क से इस तरह से छेद कर लेंगे, यानी कि स्प्रेड कर लेंगे। आप चाहे तो चाकू से भी बीच बीच में कट लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, अंडा जब आप फ्राई करेंगे तो ये उड़ेगा या फटेगा नहीं और मसाला अंदर तक पहुँचेंगे। तो अंडा हमारा सारे स्प्रेड हो चुका है, मतलब छेद हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे मैरिनेट कर लेंगे, मतलब अंडा का हम हल्दी नमक से एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। और नमक, हल्दी और लाल मिर्च को हम अच्छी तरह से अंडे के साथ मिक्स कर लेंगे इस तरह से। आप चाहे तो बगैर हल्दी, नमक और मिर्च पाउडर से भी इसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इससे क्या होगा, कलर भी अच्छा आता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर अच्छी तरह मिक्स हो चुका है अंडे के साथ। तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। अंडे को हम तेल में डाल देंगे और मैं एक ही साथ एक ही बैच में मैं छह अंडा को फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो दो या तीन करके फ्राई कर सकते हैं। तो अंडे का हम लो फ्लेम पे पलटते हुए फ्राई कर लेंगे, दोनों तरफ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि अंडे का कलर चेंज ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं अंडे का कलर भी चेंज हो चुका है और अंडे फ्राई भी हो चुका है हमारा। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे, यानी कि अंडा करी बनाने की प्रोसेस में। इसमें हम थोड़ा और तेल ऐड करेंगे और मैं वाइट ऑयल से बना रही हूँ, आप चाहे तो कुकिंग का दूसरा ऑयल से भी बना सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा। जीरा का हम कुछ सेकंड तेल के साथ भून लेंगे ताकि जो जीरे का फ्लेवर है वो तेल पे आ जाए। अगर आपको जीरा का फ्लेवर पसंद नहीं है या जीरा पसंद नहीं करते तो आप जीरा स्किप कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे प्याज और ये करीब तीन से चार मीडियम साइज की प्याज को मैंने लंबाई में काट लिया है। अगर आपको प्याज ज़्यादा लगता है तो आप प्याज के क्वान्टिटी कम कर सकते हैं, यानी कि आप आप चाहे तो इसमें तो एक से दो प्याज भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने प्याज को लंबाई में काटा है, आप चाहे तो प्याज को बारीक काट के भी यूज़ कर सकते हैं।
प्याज को हम दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे भून लेंगे ताकि प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और प्याज हल्का ब्राउन हो जाए। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच लहसुन और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक बड़ी चम्मच अदरक। अदरक और लहसुन को मैंने क्रश कर लिया है, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अदरक और लहसुन का हम प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि अदरक और लहसुन का जो कच्चा फ्लेवर वो ना रहे, प्याज और अदरक लहसुन अच्छी तरह से भून जाए। आप देख सकते हैं प्याज और लहसुन अच्छी तरह से भून चुका है। इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर और टमाटर को मैंने लंबाई में काट लिया है। आप चाहे तो बारीक या फिर आप टमाटर प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। टमाटर को हम प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे मसाला, एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही इसमें हम डालेंगे आधे छोटे चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको तीखा कम या ज़्यादा चाहिए। आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मसाला को हम अच्छी तरह से प्याज और टमाटर के साथ मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा पानी यूज़ करेंगे ताकि मसाला जले ना। फिर हम इसे ढक के लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट पका लेंगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए और मसाला का जो कच्चा फ्लेवर है वो भी ना रहे। तो दो से तीन मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला। आप मसाला का कलर देख सकते हैं, मसाला का कलर कितना अच्छा आया और टमाटर भी सॉफ्ट हो चुका है, तेल और मसाला भी अलग हो चुका है, यानी कि मसाला अच्छी तरह से हमारा भून चुका है। और इसमें मैंने मसाला थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया और सबसे ज़्यादा यूज़ किया मैंने धनिया का पाउडर। तो अगर आपको मसाला कम चाहिए तो आप मसाला का क्वांटिटी थोड़ा कम कर सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ अंडे। अंडे को हम मसाला के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट हम मसाला के साथ भून लेंगे, मतलब पका लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे ग्रेवी। पानी आप अपने अनुसार यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पानी ज़्यादा चाहिए, मतलब ग्रेवी अगर पतला या कम चाहिए तो पानी अपने अनुसार यूज़ करें। आधे छोटे चम्मच गरम मसाला, अगर आपको गरम मसाला पसंद है तो डालिए या फिर आप गरम मसाला स्किप कर सकते हैं। गरम मसाला को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। मैंने इसमें पानी करीब एक कप यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए और ये थोड़ा मसाला वाला बना रही हूँ तो हल्का ग्रेवी अच्छा लगता है लेकिन ज़्यादा ग्रेवी अच्छा नहीं लगता है। तो आप इस तरह से इजीली egg curry बना के सर्व कर सकते हैं लंच या डिनर पे। इसे अच्छा भी लगता है और ये जल्दी भी बन जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। पानी डालने के बाद इसे हम दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे पका लेंगे क्योंकि मसाला पका हुआ है, एग फ्राई है, तो इसे लो फ्लेम पे बार ढक के पकाने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो इसे ढक के दो से तीन मिनट पका सकते हैं, लेकिन मैं बगैर ढक के इसे दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे पका लेंगे।
ये थोड़ा तीखा egg curry बना रही हूँ। अगर आपको मसाला ज़्यादा लगे तो आप मसाला का क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन कभी कभार तीखा करी अच्छा लगता है। आप इस तरह से अंडा करी बना के देखिए, इसका टेस्ट भी अलग है और इसे बनाना भी आसान है। तो अंडे करी हमारा बन चुका है। आप अंडे का कलर देखिए, अंडा करी का कलर देखिए, कलर कितना निखार के आया और कितना यम्मी सा लग रही है। और ये परफेक्ट मसाला अंडा करी है और इसे बनाना भी आसान है, बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, ज़्यादा तामझाम नहीं है और इसे कोई भी आसानी से बना सकते हैं। गैस हम बंद कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो चलिए चलते सर्व करने के प्रोसेस में। इसे बनाना आसान है, फटाफट बन जाते हैं। और इसमें मैंने आलू यूज़ नहीं किया है, आप चाहे तो या फिर अगर आपको आलू पसंद है तो आप इसमें आलू एक यूज़ कर सकते हैं। तीन हरी मिर्ची ऊपर से रख देंगे, ये देखने में भी अच्छा लगता है और, और बहुत ही यम्मी सा लगता है। और गार्निशिंग के लिए मैंने लिए थोड़ा सा हरा धनिया। तो ये लीजिए अंडा करी हमारा तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे लंच या डिनर में सर्व कर सकते हैं, रोटी या पराठा के साथ। आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई सजेशन है तो कमेंट के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो इस अंडा करी का आप एंजॉय कीजिए। तो चलिए अब हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।